नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। एक शॉर्ट टॉपिक है आज Assam's Manohari gold tea के बारे में। रिसेंटली ये ऑक्शन हुआ था rupees 99,999 rupees पर किलो। एक किलो टी का रेट है 1 लाख रुपीस। तो क्या स्पेशलिटी है इस टी का, वो हम आज डिटेल डिस्कस करेंगे। शुरुआत करते हैं दोस्तों। वैसे 99,999 पर किलो रेट में ये खरीदा कौन? सौरव टी ट्रेडर्स ने। देखिए इस तरह की स्पेशल टी जो होता है उनका पब्लिक ऑक्शन होता है, तो उसमें कई सारे कंपनीज आके बिडिंग करते हैं। तो इस साल सौरव टी ट्रेडर्स ने हाईएस्ट बिड दिया 99,999 रुपीज़ का। लास्ट ईयर भी बिडिंग हुआ था तो 75,000 पर किलोग्राम में बिका था। तो इस साल 33% हाइक देखने को मिला है एक किलो मनोहरी गोल्ड टी का। And it is being considered as the highest price ever for tea in a public auction. एक पब्लिक ऑक्शन में एक टी का इतना ज़्यादा प्राइस कभी नहीं आया है। And since it is costly the production is limited to small quantities. ऐसा नहीं ये जो टी है ये लार्ज क्वांटिटीज में प्रोड्यूस होता है। कंपनी इस साल केवल 10 kilo Manohari gold tea produce करने का प्लान बनाया था and they could manage only 2.5 kilo. वैसे कंपनी का total tea output across all varieties 8 lakh kilo है, उसमें से केवल 2.5 किलो मनोहरी गोल्ड टी वो प्रोड्यूस कर पाया। एंड रिटेल में आपको मिल जाएगा, आपको कंपनी गार्डन्स में जाना पड़ेगा या फिर गुवाहाटी ऑक्शन सेंटर्स में जाना पड़ेगा। उधर आपको 20 ग्राम के लिए 2700 रुपीज़ पे करना पड़ेगा मनोहरी गोल्ड टी के लिए। वैसे इस टी का बेनिफिट्स क्या क्या है, क्या स्पेशलिटी है टी का, ये प्रोड्यूस कौन करता है and why it is so expensive. देखिए मनोहरी गोल्ड टी प्रोड्यूस करता है by Manohari tea estate and it is produced in upper Dibrugarh district of Assam. Dibrugarh district Assam का one of the eastern districts है। And many type of antioxidants are found in this tea. देखिए इस टी में कई तरह का एंटीऑक्सीडेंट्स है। And apart from this they contain bioactive compounds that help in controlling the effect of ageing and obesity. देखिए ह्यूमन बॉडी में जो effects of ageing and obesity, obesity मतलब मोटा होना, एजिंग मतलब जैसे जैसे एज बढ़ता है हमारे शरीर में काफ़ी सारे चेंजेस आता है, तो ये सारे इफेक्ट्स जो है कम होता है ये टी कंज्यूम करने से। तो ये सब स्पेशलिटी बोलते हैं मनोहरी गोल्ड टी का। And why it is so expensive, देखिए the tea leaves are broken before the sun's ray falls between 4 and 6 in the morning. इसकी जो टी लीव्स है ये सुबह 4 बजे और 6 बजे के बीच में सूरज की किरणें नीचे गिरने से पहले ही प्लक करते हैं। मतलब सनलाइट इस टी लीव्स में टच होने से पहले इसका प्लकिंग होता है। And its colour is light beige and the leaves are plucked along with the buds. Buds के साथ साथ लीव्स को प्लक करते हैं, ठीक है, इसलिए इस टी का फ्लेवर कुछ अलग है।
तो दोस्तों finally about tea cultivation in Assam. Assam tea basically एक ब्लैक टी है, named after the region of its production Assam India. देखिए आसाम में से प्रोड्यूस होता है इसलिए आसाम टी नाम है। आसाम टी जिस प्लांट में मैन्युफैक्चर होता है ना, इसे मास्टेस प्लांट बोलते हैं। इसका साइंटिफिक नाम है कैमेलिया सिनेंसिस वार आसामिका। अब आसाम टी की स्पेशलिटी क्या है? That it is now mostly grown at और नियर सी लेवल। देखिए नॉर्मल टी गार्डन्स आप देखोगे ना साउथ इंडिया में, जैसे केरला में है, वो टी गार्डन्स आपको हाईली एलिवेटेड एरियाज में देखने को मिलेगा, हिली टेरेन्स में देखने को मिलेगा जो सी लेवल से काफ़ी ऊपर है। पर आसाम टी की स्पेशलिटी ये है, they are mostly grown at और near to sea level. And इसकी स्पेशलिटी क्या है? It is known for its body, briskness, multi flavour, strong and bright colour. और एक बात यह है दोस्तों, आसाम टीज और blends containing Assam leaves are often sold as breakfast teas. एक मोस्ट फेमस टी है Irish breakfast tea. Irish breakfast tea में small sized Assam tea leaves का इस्तेमाल होता है। वैसे दोस्तों स्टेट ऑफ आसाम दुनिया का लार्जेस्ट टी ग्रोइंग रीजन है in terms of production. Brahmaputra river के दोनों साइड में up to the borders of Bhutan, Bangladesh, Myanmar and China आपको टी कल्टीवेशन देखने को मिलेगा। एंड ये जो पार्ट है इंडिया का, इधर हाई रेनफॉल एक्सपीरियंस होता है। मानसून पीरियड में एक दिन में 250 से लेकर 300 मिलीमीटर तक की बारिश मिल जाता है and day time temperature 36 degree Celsius तक चला जाता है। तो ये सब एक green house like conditions create करता है of extreme humidity and heat. तो ये ट्रॉपिकल क्लाइमेटिक कंडीशंस की वजह से आसाम की जो टी है इसकी टेस्ट एकदम यूनिक है। ये feature for which the tea is well known. तो दोस्तों that's end of it. I hope आपको मनोहरी गोल्ड टी के बारे में, इसकी स्पेशलिटी के बारे में एंड आसाम टी के बारे में थोड़ा बहुत सीखने को मिला होगा। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.